जाकर्ण विधान सभा की ओर से दूसरा छात्र संसत का आयोजवन किया गया जिसमें राजवे भर के चुने हुए छात्र प्रतिनिदी शामिल हुए इस वक्त हमारे साथ एक लड़की मौझूद है जो आज मुख्यमंत्री बनी है अम इनी से बात करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा पहले तो काफी नॉर्मल सा सवाल किया आज आप मुख्यमंत्री बनी कैसा एक्सपीरियंस रहा मैम इट वस बेच्ट एक्सपीरियंस कभी ऐसा प्लाटफॉर्म नहीं मिला अपने आपको खुद को प्रेजेंट करने का मैम आज जो भी वहां यहां फर्स अकेंट है यहां तक पहुचना इतने बड़े लोगों से मिलना अपने आपको यहां पर रिप्रेजेंट करना दूसरों के आइडिया को लेना अपने आइडिया को देना इट इस वेरी बिग ऑपर्चुनिटी फोर में मुख्यमंत्री आपने आज बना किस तरीके का आपको लग रहा था क्योंकि सदन के अंदर काफी बाते होती चाहे पक्ष की हो चाहे विपक्ष की हो CM का काम होता है अच्छे से सुनना उसके बाद उन तमाम सवालों का जवाब देना उस वक्त कैसा महसूस कर रही थी कि क्या यहां पर बोलेंगे जो पक्ष और विपक्ष दोनों को समझ आएगा मैं बातों को रखना सबसे बड़ी बात होती है आप बातों को रखते कैसे हैं जो पक्ष और विपक्ष दोनों में एक जैसे हम देखते हैं विधान सबा में जगड़ा हो जाती है तो मैं ने इस प्रकार रखा कि बस दोनों विपक्ज दल और पक्जल मेरी बातों से सहमत हो पाएं अज़र आप ने मुख्य मंद्री बना एक आखरी सवाल आप से कि अगर आपको एक दिन का मुख्य मंद्री बनाया जाए तो आप क्या कीजेगा मैं मैं तो सबसे पहले सबसे पहले मैं महिलाओं की एजुकेशन की और फोकस करूँगी जो मेरा सबसे बड़ा लक्षे होगा और जितने भी हमारे अगर हम सिर्फ जारकरण की बात करते हैं जितने भी भूक मरे हैं उन लोगों को मैं खाना और आवास प्रदान करवाओंगी। टीवी पे ही देखतें टेलिविजन पे कि वहाँ पे लोग अपने मर्यादों को भूल जातें पर यहाँ पे जैसे कि आप लोगों ने देखा सारे लोग बहुत अनुशाशी थे सारे लोग डिसिप्लेन थे अपनी बातों को रख रहे थे पर एक लहजे के साथ रख रहे तो मुझे दो मंत्राले दिया गया था एक ग्रामिन विकास मन्त्राले का अपको कारे पता है क्या वो काम करते हैं जी गाओं का विकास्ट करना तथा गाओं के लोगों का कोई बहतर जीवन और बहुत इक शुच्छ विदाएं उपलब्द कराने के लिए प्रयास करें। मैं मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला और मैंने यहां पे शीखा कि अपने बातों को कैसे सीमित समय में रखना चाहिए। तरीके से अपनी बातों को रखना है यह यहां पर छात्रों ने सीख लिया है। मुझे उर्जा मंत्राले दिया गया था। तो आपने क्या सिखा यहां पर आके यह बताइए। सबसे पहले तो हमने यह सीखा कि संसद में किस तरह से कार्य किया जाता है। हर चीज का एक प्रोसीजर है। पक्ष भी अपने बात रखने का एक तरीका होता है। विपक्ष को भी ऐसा नहीं है कि वो किसी के भावनाओं को ठेस पहुँचा है। और कोई भी बात बोली जाती है तो स्पीकर के थ्रू बोली जाती है। किसी को डिरेक्टली नहीं बोली जाती है यहां पर सदन में क्योंकि किसी के भी रिप्रेजेंटेटिव यहां पर आ रहे हैं तो वो सब के भी हाफ में बात रखते है। तो जाहिर से बात है कि आपने सुना कि क्या experience इन कराया है आपको कौन सा मंत्राले मिला नगर विकास से हम अवास मंत्राले मुझे दिया गया मैं कौसल कुमार रामगड राधा गोविन बिस्टु विद्याले से रामगड को रिपर्जेंट कर रहा हूं जाना question या इस्पिरियंस रहा पहले यह बताई कि छात्र होने के अलावा आपको यहां पर निए आ गया गया धागया लुक्राले मिला हूं तो इसमें क्या जैसे हम लोग छात्र थे अभी तक तो किताबी ग्यान देखे थें क्या होता है सुनियकाल क्या होती है दोपहर का बैठक कैसे होती है पच भीपच कैसे होता है यह हम लोग किताब में ही देखे थे लेकिन छात्रों के दवारा अज पहली बार दूत्य छात्र स परकार अधिनियम बनते हैं और किस परकार वो कानुन लाष्ट में बनाया जाते हैं एक विधान सभा में आप जो कपड़े पहन करा हैं पुरा नेता लग रहे हैं आगे कि क्या प्लैनिंग है क्या पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं जी नहीं मैं मेरा भी सक्री राजनिती बानने के ऐसा कोई विचार नहीं है अभी मैं छातरू हो तो जैसे कि हमारे माननिय अधिक्ष महदे ने भी इस बात को कहा कि पहले एजुकेशन इंपॉर्टेंट है तो पढ़ाई जब पूरी हो जाएगी उसके बाद इसमें विचार क कराये होंगे यहां पर अलग क्या एक्सपीरियंस रहा क्या क्या गल्तियां आप लोगों से हुई यहां पर जैसे कि हम लोगों को युश्टी के माधम से पता चला कि यह से कारिकरम का आईजन होना है तो हम लोगों ने अपना इंट्रव्यू दिया उसमें से हम लोग 24 जो उन क्या है और हम लोगों को बिल्कुल भी ऐसा अनुभाव पहले नहीं था कि संसत की कारवाई कैसे होती है प्रैक्टिकली इस चीज को जानना काफी एक नया एक्सपीरियंस था हां कहीं न कहीं हम लोगों को लगा कि जैसे कि सर ने इस चीज को दोहराया कि हां और ना में लोग थोड़ा कंफीज हो जाते हैं कि कहां हां बोलना है कहां ना बोलना है तो यह सब छोड़ी छोड़ी चीजे हैं सर ने अपने अनुभाव से बताया कि हम लोग भी जो अनुभाव होते हैं 15-20 साल से जो अनुभाव है हम लोग भी कहीं न कहीं चूक जाते हैं तो यह को लिए किकारण भी है कि कि मैं अपने छेत्र को से खैत्रे सम्माण की प्राउड वाली फीलिए इसा एक्सपीरियंस रहा जांचे और ऑफ फला कि बुलाा गया सतरी पर किस तरीके से अपनी बात को रखा जाए ये भी सिखाया गया क्या किया यहाँ पर सीखाब ये जारकन विधान सभा का एक बहुत सरानिय कदम है कि हम बच्चों को, हम चात्रों को, युनिवर्सिटी लिवल के स्टूडेंस को यहाँ आने का मौका मिलता है हम प्रत्यक्ष रूप से समझ पाते हैं, सीख पाते हैं यहाँ पर जो भी कारिये हो रहा है अविधाई का कैसे काम करती है हमारी राजिका संचाल अनिया से हो रहा है संसदिये प्रक्रिया आप लोगों को बताया गया कैसे चलती है, क्या होता है जी जी हमें संसदिय। प्रक्रिया के बारे में संझाया गया और ना सिब संझाया गया उसका हिस्तव दार उसका भागिदार बनाया गया एक सवाल आपसे कि आप आज बहुत अच्छा कारे की हैं आगे क्या कुछ प्लानिंग है पॉलिटिक्स में आने का कुछ सोचा है आपने इस वोन डेस्टिनी मेरा पॉस्टिनले से कोई प्लानिंग तो नहीं है बट आइल ट्राइ कि अगर मौका मिले क्योंकि यहां से हम देश शिवा कर सकते हैं जो कि एक बहुत बड़ा जीवन का लक्ष होना चाहिए किसी के भी जीवन का तो जाहिर से बात है कि छात्र सांसत का यहां पर आयोजन किया गया और ऐसे में अलग-अलग जीले से तमाम जो छात्र है वो राजधानी राची के छात्रन वधान सभाब पहुंचे कई लोगों से हमने बात की उनका कहना है कि एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा